हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, जय जगन्नाथ। आप सभी को मेरे SARAT EDUCATION में स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे टीचर Teaching Aptitude का 35 क्वेश्चंस। Teaching Aptitude का 35 क्वेश्चन आज सॉल्व करेंगे। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, When a test has a high degree of reliability, we can conclude that there is a likelihood that a pupil will maintain high his her position in the same group of test takers when he she takes an equivalent test. Second, there is a likelihood that a pupil will get a higher score when he or she take or takes an equivalent test. The test is measuring what it in, intend to measure. Last में ऑप्शन में आ रहा है the, the test is highly objective. क्या बोला देखिए, जो डिग्री ऑफ रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी हम रिसर्च में यूज़ करते हैं, पीएचडी जिस, जिसने भी किया होगा और कर रहा होगा और जि, जिसका रि-, रिसर्च कर रहा होगा और रिसर्च मेथोडोलॉजी पढ़ा होगा, टेस्ट, टेस्ट ऑफ रिलायबिलिटी उसको शायद पता होगा। देखिए टेस्ट ऑफ रिलायबिलिटी मीन्स हमारा जो डाटा होता है हमारे पास उसको बार बार चेक करना, बार बार चेक करना कि, कि वो रिलायबल, प्रॉपर रिलायबल है या नहीं है, प्रॉपर सीक्वेंस में आ रहा है नहीं है, जो डाटा हमारे पास है प्रॉपरली हमारा जो, अ, आंसर आना चाहिए वो सीक्वेंस में आ रहा है कि नहीं, बार बार चेक करने से उसको पता चला है, उसका रिलायबिलिटी मिलेगा, रिलायबल। और जब वो सेम पोजीशन में सेम डाटा रिफ्लेक्ट करेगा उसको हम रिलायबिलिटी ही बोल सकते हैं। नहीं, जब बार बार एक टेस्ट, एक ही डाटा को बार बार टेस्ट करेंगे मतलब उसमें जो जो इंस्ट्रूमेंट्स होगा क्या और एलिमेंट्स हो गए उसी जगह पर वो रिपीट आना चाहिए, उसी जगह पर वो रिपीट आएँगे तो उसको हम रिलायबिलिटी ही बोल सकते हैं। देखिए सेम चीज़ वो स्टूडेंट के ऊपर भी वो अप्लाई होता है। क्या होता है जब एक स्टूडेंट को बार बार आप चेक करो उसका क्या होना चाहिए। स-, सपोज एक स्टूडेंट को हम चेक करने अकाउंटिंग के ऊपर चेक करें, अकाउंटिंग एक सब्जेक्ट है उसके ऊपर उसको चेक, उसका नॉलेज चेक करें, उसको, उसको 10 क्वेश्चन दे दिए, उसने सॉल्व करके दिया तो वो, वो फ-, सब, सब कुछ सॉल्व कर दिया, फिर, फिर और, और एक 10 क्वेश्चन दिया तो फिर सब कुछ वो सॉल्व कर दिया। मतलब क्या हुआ, जब उसका क्या होगा रिजल्ट सेम आएगा, जितने बार उसको टेस्ट करो वो रिजल्ट उसका सेम आएगा। उसका देखिए यहाँ पर क्या हो सकता है, देयर इज ए लाइकलीहुड, ये ऑप्शन आपका फर्स्ट वाला ऑप्शन करेक्ट हो सकता है, जो कि there is a likelihood that a pupil will maintain his her, जो पुपिल होंगे जो स्टूडेंट्स होंगे वो मेंटेन करेंगे उ-, उनका पोजीशन, जो उनका पोजीशन है उनका ग्रुप में वो प्रॉपरली मेंटेन करेंगे। जितने बार उनको चेंज करने के लिए आप कोशिश करो वो चेंज नहीं होंगे, सेम पोजीशन फिर रिपीट होंगे। ओके, मतलब टेस्ट जितने बार आप उनको टेस्ट करोगे सभी स्टूडेंट को उनका जो पोजीशन हो, होना है उसी पोजीशन में वो रिपीट में आ जाएँगे, उसको हम बोलेंगे डिग्री ऑफ रिलायबिलिटी। इसका मतलब आपका आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा there is a likelihood that a pupil will maintain his her position in the same group of test taker When he, he or she takes an equivalent test. Okay, same test जब उनको ऊपर अप्लाई करेंगे उनका रिजल्ट सेम ही आएगा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the likelihood that a pupil will maintain his or her position in the same group of a test taker when he or she takes an equivalent test is a measure of the, the dash of the test. अभी तो उसको पढ़े reliability of test, reliability of test होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, out of the following the most useful test, test for the studying relationship among the pupils in the, in the dash होगा। Anti, antido, anecdotal, anecdotal record, sociogram, Rorschach, Rorschach test, Kuder program test, Kuder program test क्या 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 दे रहा है आप खुद ही पढ़ सकते हो। ओके, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मोस्ट हमको क्वेश्चन क्या बोल रहा है, out of the following the most useful step for studying relationship among the pupils. जितने भी हमारा स्टूडेंट्स होंगे उनके बीच में जो कंटैक्ट, स्टूडेंट के बीच में जो कंटैक्ट, जो फ्रेंडशिप होना चाहिए, उनके बीच में जो जो उनका सब्जेक्ट को लेकर, अ, इंटरेक्शन होना चाहिए, वो, वो ठीक से कैसे पता चलेगा, कहाँ से हमको पता चलेगा। देखियो एंटीसीडेंटल रिकॉर्ड नहीं, यहाँ पर आंसर आपका होगा sociogram. Sociogram means social relation. आपका जो स्टूडेंट्स होंगे, जो कि आपका क्लास में जितने भी बच्चे होंगे, सभी के बीच में क्या क्या कितने कंटैक्ट है, कॉन्टैक्ट कहाँ से मिलेगा, वो सोशल, जैसे कि हम सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं कोई किसी और को बात करने में, जैसे कि फेसबुक हो, व्हाट्सअप हो, जो कि हो, जो भी हो, सोशल मीडिया हो गया ना, उसमें से क्या होता है वो लिंक होता है, एक लिंक होता है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन को एक लिंक होता है। ओके, यहाँ पर भी सेम होगा, आपका क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स होंगे उनके बीच में कितने लिंक्स है, उसी को ही हम सोशियो, सोशियोग्राम, सोशियो जो ग्राम लिंक है, ग्राफ वाला जो लिंक होता है, हम ग्राफ बनाते हैं, जब ग्राफ में क्या होता है, एक पॉइंट को दूसरे पॉइंट में जोड़ते हैं, फिर दूसरे पॉइंट को तीसरे पॉइंट में जोड़ते हैं, उसी को हम ग्राफ ही बोलते हैं ना। ये यहाँ पर होगा सोशियोग्राम। ओके, ये हो जाएगा जो स्टूडेंट के बीच में जो रिलेशन शो करता है उसको हम सोशियोग्राम ही बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखो, the best argument for the group intelligence test is that, best argument, best argument for group intelligence test is that it treat all the children equally, provides the teachers with diagnostic information, is less tension, mm, ten-, tension producing than an individual test, is the least expensive method to determine the IQ. क्या बोल रहा है, the best argument for pupils group pupil test. जब भी, जब भी आप ग्रुप पीपल को टेस्ट कर रहे हो, मतलब आप एक क्लास में जितने भी बच्चे हो सभी को क्या कर रहे हो, उनका आई क्यू टेस्ट कर रहे हो, क्या करना है आपको, क्या करना होगा, आपको क्या करना है, लीस्ट एक्सपेंसिव, जो कि आपका आंसर होगा डी होगा, is, is the least expensive method to determine the I Q. उनके बीच में आई क्यू कितना है सभी, मतलब आपका क्लास में 50 स्टूडेंट्स हो सपोज, फिफ्टी स्टूडेंट के बीच में आपको टेस्ट करना है। टेस्ट करेंगे तो उनका आईक्यू टेस्ट कर लो, कितने कौन कौन फास्ट आ रहा है, किस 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 के बीच में क्या क्या डिफरेंस आ रहा है वो आपको पता चलेगा। उसी को ही हम बोलेंगे लीस्ट एक्सपेंसिव ही हो सकता है। Okay, is the least expensive method to determine the IQ. Next question देखो, the the least justifiable use of the result of a standardized reading test is to evaluate the regarding evaluate the reading instruction program, serve as a basis for report card marks, serve as a basis for um, parent conference, serve as a basis for making groups in the class. क्या हो सकता है आपका आंसर यहाँ यहाँ पर हो सकता है the serve as a basis for report card में। देखिए क्वेश्चन क्या दे रहा है, least justifiable use of the result. आपको रिजल्ट कहाँ पर मिलेगा? रिजल्ट आपको कार्ड में ही मिलेगा। Of the standardize form, standardize form में आपको कहाँ पर मिल सकता है? ओके, प्रोग्राम प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन में तो नहीं मिलेगा, पेरेंट कॉन्फ्रेंस में तो नहीं हो सकता है, making group in the class नहीं हो सकता है, ये कहाँ पर हो सकता है? आपको रिपोर्ट कार्ड में ही मिल सकता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the term identical element is closely associated with group instruction, transfer of learning, jealousy between the twins, similar test questions. क्या बोल रहा है? आइडेंटिकल एलिमेंट्स, आइडेंटिकल एलिमेंट्स क्या बोलता है? ये हो, बोलता है test of transfer of learning. Identical means क्या होता है? ट्रांसफर ऑफ लर्निंग होगा। ट्रांसफर ऑफ लर्निंग क्या बोलता है कि जो कि आप सपोज सपोज आपका टीचर, आपका टीचर या आप खुद ही एक टीचर हो, आप खुद ही टीचर हो तो आप क्या करो, आपको स्टूडेंट को एक न्यू नॉलेज दे रहे हो। न्यू नॉलेज देने से पहले भी और एक, और कुछ नॉलेज दिया था। ओके, जब आप न्यू टॉपिक स्टार्ट करो, सपोज एक चैप्टर से दूसरे चैप्टर को आप शिफ्ट कर रहे हो, मतलब क्या करोगे, कैसे शिफ्ट होगे? इसी चैप्टर को, ओल्ड चैप्टर को न्यू चैप्टर से कनेक्ट करके ही आप शिफ्ट हो गए। मतलब आप यहाँ पर क्या होगा, जितने कनेक्ट होगा फर्स्ट का चैप्टर से सेकंड चैप्टर को, उसी उसी हिसाब से चैप्टर का लर्निंग जो उसका नॉलेज नेक्स्ट चैप्टर में जितने भी नॉलेज होगा वो क्या अच्छे से बहुत ज़्यादा क्या हो सकता है, ट्रांसफ़र हो सकता है। मतलब स्टूडेंट को स्टूडेंट को अच्छे से समझ में आएगा, वो अच्छे से उसमें परफॉर्म कर पाएगा। तभी कैसे होगा, जब आप उसका प्रीवियस नॉलेज से उसका कांटेक्ट कर पाओगे, प्रीवियस नॉलेज से उसका कांटेक्ट जब आप कर पाओगे तभी जाकर स्टूडेंट का क्या हो सकता है, डेवलप हो सकता है। ओके, उसका मतलब ट्रांसफर ऑफ लर्निंग क्या हो सकता है, आइडेंटिकल एलिमेंट्स। मतलब प्रीवियस प्रीवियस स्टडी में जो आइडेंटिकल एलिमेंट्स है उसी को कॉन्टैक्ट करना है, उसी को कॉन्टैक्ट करके न्यू नॉलेज उसको एंट्री करना है। ओके, न्यू नॉलेज उनको प्रोवाइड करना है, तभी जाके आपका हो सकता है ट्रांसफर ऑफ लर्निंग ही हो सकता है। नेक्स्ट देखो, the evolution of a personality is best made through the use of an.
Inventory test, survey test, preference test, projective test क्या हो सकता है? The evolution of personality, personality evolution कौन कहाँ पर हो सकता है? देखिए पर्सनालिटी इवोल्यूशन टेस्ट करने के लिए हम प्रोजेक्टिव टेस्ट यूज करते हैं। प्रोजेक्टिव टेस्ट में क्या होता है? प्रोजेक्टिव टेस्ट में क्या होता है, जो ह्यूमन, ह्यूमन का जो माइंड होता है, स्टडी जो पीपल्स का जो माइंड होता है, आपका स्टूडेंट का जो माइंड हो, उसको आप स्टडी करते हो, उसका बिहेवियर को चेक, चेक करते हो। ओके, ओके, पर्सन्स का थॉट्स, फीलिंग्स, इमोशन, ये सब हमको चेक करते हैं। कहाँ पर चेक करते हैं? प्रोजेक्टिव, मतलब एक स्टूडेंट को फोकस, फोकस जैसे कि फोकस, हम रिसर्च में फोकस ग्रुप डिस्कशन यूज़ करते हैं, फोकस करके पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर हम फोकस करके सभी को क्वेश्चन करते हैं, सभी आंसर देते हैं। यहाँ पर क्या होगा, आपका, आपका जो स्टूडेंट होगा वो फोकस में रहेगा, उसको आप उसका जो मेंटली कैसे है उसको चेक करोगे, इमोशनली चेक करोगे, बिहेवियर चेक करोगे, थॉट्स चेक करोगे, ह्यूमन उसका जो माइंड होगा उसको चेक करोगे। ओके, तभी जाके आपका क्या हो सकता है, इवोल्यूशन ऑफ पर्सनालिटी आप चेक कर सकते हो। ये मेथड को कौन परफॉर्म किए थे, जो कि जॉन ड्यूई, जॉन ड्यूई जो कि, जो कि रिफ्लेक्टिव लेवल ऑफ टीचिंग को वो परफॉर्म किए थे, वो जो प्रोफाउंडर थे, फाउंडर थे, उनको ही हाँ ये प्रोजेक्टिव टेस्ट वो भी क्या कहते हैं इंट्रोड्यूस किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Group te-, group test that have norms for the each grade and that are administered in accordance with the uniform procedures, procedure listed in a um, manual of instruction is called school wide, school wide final, quizzes, standardized test, uh, class test. क्या हो सकता है? ये आपका हो सकता है स्टैंडर्डाइज टेस्ट होता है। Group test that have norms for each, each grade, each सभी ग्रेड के लिए क्या होता है, एक नॉर्म फिक्स करता है, एक नॉर्म, एक स्टैंडर्ड फिक्स करता है। Okay, that mean administrated in accordance with, मतलब क्या होता है, सपोज आपका कॉलेज में, अ, प्लस टू भी है, ग्रेजुएशन में हो, पीजी भी, उसके उनके हिसाब से आपका स्टैंडर्ड सेट करना पड़ेगा, उसको नॉर्म सेट करना पड़ेगा, तभी जाकर उनको आप क्या कर पाओगे, टेस्ट कर पाओगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, although pupils in, in a large elementary school of a city, क्या बोल रहा है, although pupils in a large elementary school of a city have an average value of I Q well, क्या बोल रहा है, एवरेज I Q हो रहा है बिलो द सिटी, सिटी जो नॉर्म फाइनल किया हुआ है उसी से, उससे उस नॉर्म से भी कम आ रहा है, नॉर्म से भी नीचे आ रहा है। Yet to result of a standardise science test fall within the city's tenth percentile. The most probable reason for This is that. क्या हो सकता है इसका रीज़न क्या हो सकता है? क्यों वो जो स्कूल है, स्कूल का जो जितने भी बच्चे हैं उनको जब साइंस टेस्ट किया गया उनका क्या हुआ, जो सिटी ने सिटी जो नॉर्म फाइनल किया था उस नॉर्म से वो नीचे आया, उनका रिजल्ट सभी स्टूडेंट का रिजल्ट क्या आया, नीचे नॉर्म से नीचे आया। तो क्या हो सकता है आपका आंसर क्या हो सकता है? The science curriculum is in the school is better than the curriculum in the other part of the city. Children cheated during the test. Teacher are highly proficient in the instruction of science. Teachers are biased while they marked the test. आपका आंसर ये जो, उम, आपका स्कूल का रिजल्ट कम आने का एक ही कारण हो सकता है, जो कि आपका टीचर क्या हो सकते हैं, बायस हो सकते हैं, क्योंकि किसको हाई, हाई मार्क दे रहे तो किसको लेस मार्क दे रहे, और वो शायद ये भी हो सकता है स्कूल में और क्लास में अच्छे से नहीं पढ़ा रहे वो, और जो टीचर होंगे वो प्रॉपर प्रोफिशिएंट नहीं हो सकते, ये भी कारण हो सकता है। तभी जाके वो क्या हो सकते हैं, वो बायस होंगे तो इतने सारे प्रॉब्लम आ सकता है। नेक्स्ट देखो, the limitation of five stage system of Herbart. Herbart, Herbart की कौन है, जो कि, जो कि हमारा जो memory level, memory level of understanding, okay, हमारा जो थ्री लेवल ऑफ टीचिंग होता है, मेमोरी लेवल होता है, अंडरस्टैंडिंग लेवल होता है और रिफ्लेक्टिव लेवल होता है, होता है। जो कि हर्बर्ट जो है, जो कि हमारा मेमोरी लेवल को वो प्रोपाउंड किए थे, मतलब इंट्रोड्यूस किए थे। ओके, उसमें वो क्या इंट्रोड्यूस किया, five stage of stages of five stages of learning को इंट्रोड्यूस किए थे। क्या है, preparation, presentation, association, generalisation and application. उनके फाइव स्टेज में क्या क्या था, preparation, presentation, association, generalisation and application. जो मॉरिसन है वो फाइव स्टेज दिए थे, अ, किसके लिए, अंडरस्टैंडिंग लेवल के लिए, और रिफ्लेक्टिव लेवल के लिए हंट और जॉन ड्यूई। वो ह-, हंट जो फादर थे, फादर ऑफ रिफ्लेक्टिव लेवल थे, और उसको प्रोपाउंड कौन किए थे, जॉन ड्यूई, जो कि रिफ्लेक्टिव लेवल को प्रोपाउंड किए थे। ओके, उसको याद रखिएगा। ओके, देखिए यहाँ पर क्या दे रहा है, making of the making the students passive, given less importance to the teacher, giving less, less importance to the knowledge, gi-, giving more importance to the planning. Limitation of five stage में क्या होता है, ये लिमिटेशन, लिमिटेशन होगा मेकिंग द स्टूडेंट पैसिव। नहीं, यहाँ पर पैसिव स्टूडेंट को, अम, क्या स्टूडेंट को पैसिव बना रहा है, क्योंकि लॉ-, हम, हमारा जो, जो मेमोरी लेवल होता है ना, वो टीचर ओनली एक्टिव होता है, और पैसिव कौन होता है, पैसिव टीचर स्टूडेंट होता है, क्योंकि वो टीचर यहाँ पर जो भी, जो भी इंस्ट्रक्शन देगा वो स्टूडेंट करने के लिए वो कंपलसरी होता है, इसलिए वो पैसिव होता है। नेक्स्ट देखो, ये lesson, a lesson in which examples are given first and then students are told to decl-, Delineate net a general rule of a principle is known as a deductive lesson, inductive lesson, knowledge lesson, developing lesson. देखिए जो, जो इंडक्टिव और डिडक्टिव होता है, टू लेसन होता है। इंडक्टिव लेसन में क्या होता है, वो, वो सिर्फ एग्जाम्पल देता है और, और उन स्टूडेंट को बोल दिया जाता है कि क्यों तू, तुम, तुम एक न्यू रूल फॉर्म, फॉर्मुलेट करो, न्यू रूल फॉर्मुलेट करो। और डिडक्टिव में क्या होता है, जो न्यू रूल होता है उसको अप्लाई करने के लिए उनको बोला जाता है। यहाँ पर क्या आपका आंसर क्या हो जाएगा, इंडक्टिव आ जाए, इंडक्टिव लेसन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर क्या एग्जाम्पल दिया गया है, स्टूडेंट को बोला गया कि क्या बोलो, रूल्स बनाने के लिए और रूल्स और प्रिंसिपल बनाने के लिए क्या होता है, इंडक्टिव में क्या होता है, जो स्टूडेंट होता है वो रूल्स बनाता है, और डिडक्टिव में क्या होता है, जो रूल्स, जो रूल बनाया गया है उसको अप्लाई करता है। जो स्टूडेंट डिडक्टिव में होता होगा वो अप्लाई करेगा, और इंडक्टिव में जो होगा वो रूल्स को बनाएगा, ओके, रूल्स को मेड करेगा। नॉलेज लेसन क्या होता है, नॉलेज में क्या होता है, सब जितने भी सब्जेक्ट होता है सभी के ऊपर डिटेल नॉलेज दिया जाता है, उसको नॉलेज लेसन बोलेंगे। डेवलपिंग मतलब वो ओवरऑल डेवलपिंग किया जाता है स्टूडेंट का, ओवरऑल वो डिडक्टिव हो, इंडक्टिव हो, नॉलेज हो और, और बिहेवियरल हो, जो भी जितने भी टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट हो, डेवलपमेंट वर्क किया जाता है। नेक्स्ट देखो, for knowledge lesson Glover scheme is used to, Herbart five stage system is used to, Gary scheme is used to, none of this. क्या हो सकता है आपका आंसर हो सकता है बी होगा, Herbart five stage system is used to for knowledge lesson. Knowledge lesson के लिए क्या हो जाता है, हर्बर्ट फाइव लेसन क्या, क्योंकि नॉलेज यहाँ पर डेवलप किया जाता है। मेमोरी लेवल में क्या होता है, स्टूडेंट को, स्टूडेंट पासिव रहता है और टीचर एक्टिव रहता है। यहाँ पर क्या होता है, जितने भी फाइव, जो फाइव स्टेजेस हो गया, जो कि प्रिपरेशन, प्रेजेंटेशन, एसोसिएशन, जनरलाइजेशन और एप्लीकेशन, ये सब टीचर स्टूडेंट के ऊपर थोप दिया जाता है। ओके, उसको प्रिपरेशन करना है, उसको प्रेजेंटेशन करना है, उसको एसोसिएशन करना है, जनरलाइजेशन करना है, एप्लीकेशन करना है, वो ओके। इसमें क्या होता है, नॉलेज को, नॉलेज को बार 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 उसको रिपीट किया जाता है। उसको सब्जेक्ट को सपोज आप एक न-, क्या होता है, मेमोरी लेवल, मेमोरी लेवल में कौन सा स्टूडेंट आता है, जब वो छोटा बच्चा होता है, बच्चा होता है जब वो A B C D, A B C D learn करता है और स्टैंडर्ड वन, स्टैंडर्ड टू ऐसा ही हो उसका होता है, क्योंकि उसको नॉलेज नहीं होता ये क्या होता है, उसको सिर्फ क्या करना पड़ना है, मेमोरी में, मेमोरी में स्टॉक करना पड़ता है। ओके, नेक्स्ट देखो, who is the consider to be the creator of the play way method of education. Play way method of education, play way method of education का कौन प्रोपाउंडर थे, जो कि फोर्बल थे। यहाँ पर ऑप्शन दिया है को, को, Caldwell Cook, Froebel, madam Montessori, John Dewey. John Dewey तो हो गए अंडरस्टैंड नहीं नहीं रिफ्लेक्टिव लेवल हो गए। ओके, मैडम मोंटेसरी तो मोंटेसरी लेवल हो गए। ओके, कोल्ड कोल्डवेल कुक वो क्या कौन है पता नहीं, वो फॉर्बल हो गए आपका प्ले वे मेथड जो कि देते। The special feature of the play way method is that game takes the place of studies. There is no importance of studies in it. In it games are added into studies in order to remove the boredom and monotony, monotony of the letter. Education, education cannot be complete without games. देखो यहाँ पर आपका आंसर होगा सी होगा। तो प्ले वे में क्या होता है, गेम्स होता है। Okay, games are added into the studies in order to remove the boredom, boredom and monotony of the letters. Okay, next question देखो। The project education, the project education method is teaching, method of teaching is associated with Rosia, Dewey, Froebel, Armstrong. आपका, आपका आंसर होगा project, project education. Project education क्या होता है, जो कि आप पहले भी हम पढ़ चुके हैं, उनका आंसर होगा ड्यूई होगा, जो कि क्या होता है वो यहाँ पर स्टूडेंट का माइंड को, बिहेवियर को, लर्निंग को और उसका जो, अ, फीलिंग्स है उसी को हम स्टडी करते हैं। ओके, इसको हम ड्यूई का एक्शन बोल सकते हैं। The next होगा the this method treat trains the child to search for fact, rules, principles by his own fact. Organism the set of knowledge gained and de-, de-, delineate general rules. The aforementioned statement is about the following methodology of a treatment of teaching. क्या हो सकता है? मॉन्टेसरी, ह्यूरिस्टिक, किंडरगार्टन, प्ले वे। क्या हो सकता है आपका? होगा ह्यूरिस्टिक होगा आपका होगा आंसर क्या होगा? This methodology taught the child to search for the fact, rules, principles by his own efforts, organize the set of knowledge gained and delineated general rules. ये कौन बोला था? जो कि हाँ ह्यूरिस्टिक में, ये ह्यूरिस्टिक मेथड में होता है। ह्यूरिस्टिक मेथड में स्टूडेंट को पूरा फ्री, फ्री दिया जाता है, जो कि वो कि वो खुद ही सर्च करेगा, मेथोडोलॉजी चाइल्ड सर्च करेगा, फैक्ट करेगा, रूल को रीड करेगा, उसको प्रिंसिपल को अंडरस्टैंडिंग करेगा, ये सब कुछ उसको फ्री में मतलब फ्री किया जाता है। ओके, नेक्स्ट देखिए, in Gary's plan work is important, play is important, learning is important, all of these three have equal importance. Gary's plan में ऑल थ्री को इंपॉर्टेंट दिया जाता है। नेक्स्ट देखो, under the Wankata, Wankata plan, the diversity, diversity of interest, interest of the students is recognized, the diversity of abilities are accepted, the diversity of needs are accepted, all of this recognized. ये हो सकता है आपका आंसर होगा ऑल होगा। ओके, अंडर the One take one take plan. The diversity of interest of the students is recognized, the diversity of ability are accepted, the diversity of, uh, needs are accepted, all of these are recognized. The Dalton scheme of education is useful for the which, which one of the following? For किसके, किसके लिए? The for infant, the little children, older children. In Dalton scheme होता है जो कि ओल्डर चिल्ड्रन के लिए होता है। यहाँ पर क्या होता है, देखो एक, एक थ्री स्टेजेस होता है, एक हाउस वाला होता है, एक असाइनमेंट होता है, एक लैबोरेटरी होता है। यहाँ पर क्या होता है, डेल्टन प्लान में फ्री किया जाता है। जो स्टूडेंट होगा जो कि थोड़ा सा सीनियर होगा, थोड़ा सा सीनियर होगा क्योंकि वो कहीं पर काम कर रहा होगा, उस, उसको काम करने के बाद उसको जब टाइम मिलेगा उस हिसाब से वो पढ़ाई करेगा, इस हिसाब से वो डेल्टन प्लान आया था। ओके, नेक्स्ट देखो, why do you, do you not, do you not support the 5 stage of method forward? Why in this, in this there is no scope for the individual diversity of students. Under this it is a difficulty to make a coordination between various subjects. Under this generalization is not required to be done while teaching subject like language, history, geography, etc. All of these. क्या हो सकता है? आपका आंसर होगा ऑल होगा। ओके, यहाँ पर क्या होता है, हर्बर्ट में क्या होता है, स्टूडेंट जो होगा उसको प्रॉपर डाइवर्सिटी नहीं मिलता, इसमें difficulty to make coordination between various subject. Student को, स्टूडेंट पास क्या इतना नॉलेज नहीं होता है कि सबको वो कॉन्टैक्ट कर पाए। जनरलाइजेशन एंड नॉट रिक्वायर्ड, यहाँ पर जनरलाइजेशन रिक्वायर्ड नहीं होता, ये सब हो टोटल नॉट सपोर्ट नहीं करता, ये सबको सपोर्ट नहीं करता। नेक्स्ट देखो, in the school, in the school provisions must be made for the free and natural expansion of a child. Who gave the, gave the lessons, gave the statement? T Raymond Montessori, Raven Lendon, कौन हो सकता है? आपका आंसर होगा सी मॉन्टेसरी होगा। In the school provisions must be made for the free and natural expansion of a child. Child को नेचुरली, नेचुरल फ्री किया जाना चाहिए स्कूल में, जो कि वो एक्चुअली में उसका क्या हो सकता है, इन क्या हो सकता है, डेवलप हो सकता है। अकॉर्डिंग नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, according to Dewey education is a social needs, personal need, psychological need, theoretical need. आपका आंसर होगा social need. According to Dewey education is a social need. In the, in the context of education some view, views of, some views of Gandhiji have been apprehend, apprehend, appended below which the one of the incorrect, one of them is incorrect. In education experimentation work and research must be given due places. Education must be self-dependent. Literacy is education. Education must be such as to develop all the power and inherent qualities of the children. क्या होना चाहिए आपका आंसर?
आपका आंसर होगा लिटरेसी इज एजुकेशन, ये नहीं है, ये गांधी जी का अप्रोच नहीं था। ओके, नेक्स्ट देखो, the theoretical basis of Montessori, the theoretical basis of Montessori educational system is complete freedom of the children, child to involve in game of his choice, that the child get inspiration from the teacher, freedom of the child in expression, expressing his taste orientation, the game as-, assist the child in, in his education. क्या हो सकता है? आपका आंसर होगा, आपका आंसर होगा सी हो, सी होगा, जो कि freedom of child in expression his taste and orientation, ये होगा आपका आंसर होगा। नेक्स्ट देखो, according to Dalton scheme of education which one following is dominant, the teacher student contract guidance. क्या हो सकता है? आपका जो स्टूडेंट होगा क्या होगा, वो डोमिनेंट में होगा, क्योंकि वो डाल्टन स्कीम में क्या होता है, स्टूडेंट टीचर की टीचर जो बोलेगा वही करना चाहिए। Okay, who gave the principle of pupil activity, Rosia, Comenius, Henderson, Bennett. कौन दिया था? यह कम्युनिस्ट, कम्युनिस्ट जो कि पुपिल्स एक्टिविटी रूल्स दिया था। जो next, personalised system of education does not include a feeling of socialization in students, does not include a feeling of a competition in students, learning students lead to wastage of time and energy, all of this. क्या होगा आपका आंसर होगा? ऑल होगा। Personal system is education does not inculcate a feeling of socialization in student, does not inculcate a feeling of completion competition in student, lead to wastage of time and energy, ये हो सकता है। ओके, नेक्स्ट देखो, Froebel's most important contribution to the education was his development of the vocational schools, kindergarten, kindergarten, public high school, Latin school. ये क्या हो सकता है? आपका आंसर होगा, आपका आंसर, आंसर होगा kinder, kindergarten. Okay, Froebel's most important contribution to the education was his development of the kindergarten. Next देखो, all of the following advocated, all of the following advocated principles of a child development are closely allied to the stimulus response learning theory expect, except Hull, Pavlov, Gesell, Skinner. आपका आंसर होगा गेसेल, गेसेल, गेसेल होगा आपका answer. All the following advocate principles of the children development are closely allied to the stimulus response learning theory except Gesell. ये सब दिए थे Hull, Pavlov, Skinner. Okay, next देखो, at least one third At least one third of learning, learning that will determine later level of school, later level of school's achievements has already taken place by the, by the age of, uh, 6. This is the statement most, most closely associated with the learning of, uh, Benjamin Bloom, Forget Riddle, Martin Moyer, Nathan Glazer. आपका आंसर होगा, आपका आंसर होगा बेंजामिन ब्लूम होगा। ओके, ब्लूम्स टैक्सोनॉमी जो आया था, at least one third of the learning that will determine later, later level of school achievements has already taken place by the age of 6। Okay, ये कौन दिए थे? जो कि बेंजामिन ब्लूम्स। ओके, धन्यवाद, थैंक यू, जय जगन्नाथ।